एक हो गया, और एक बार, याद रखना, कि आपको ने मैं अपना अनुभा बताता हूं, आज से 40-50 साल पहले, शुरू में मैं कॉलेज पढ़ते समय, खाना खाते समय, कि हमारे घर में माई कोई चावल साफ करके देते हैं, अगर एक दिन कोई नहीं आया, तो चावल माकाजी साफ किया, कुछ ना कुछ होता था, लेकिन माई कभी नहीं बोलता, खाना खाते समय, कुछ मेला निकाल के रखता था, अपने आपकाजी बोलती थी, आज माई ने चावल साफ नहीं किया था, नहीं माई आई नहीं किया था, वो दिखाई नहीं देता है, हमें का माई नहीं थोड़ा ज्यानित आत्मा है, थोड़ा शांती चाहिए, बोलना नहीं है, लेकि तुरत नमक पड़े गया, हाँ बोलो, कुछ नहीं बोला, माता जी अपने आप बोलेंगे, जब वो खाना खाएंगे, आज नमक डाला नहीं भूल गया, आपने बोला ही नहीं, को अर जनी, बा बाबा चप-चाप खाता है, तो बच्चे भी खा सकते हैं, है न, क्याकि बाब के बच्चे है, बाबा की यार देखा रहे हो, तो मुक से कमी बोलना नहीं, तो रह, तो आदत बहुत जल्मों के बड़ी है, अहम है, तो अहम कैसे निकलता है, आज नमा पीर आला ने आज ऐस वैसा किया। ऐसा किया। कि तो बूहता है। egith तो वहां को ुछिसести कैने सबस्रांदी नो रवप कि डुरुना इस दोको ओलते है। माता जी कुछ बोलते हैं, बच्चे नो जवाब दें दो किने माता जी itself न्यवीD अगर घर में शांती चाहते हो ग्यानी के घर में शांती नहीं अग्यानी के घर में शांती होंगी तो यह हो सकता है, थोड़ा सवन करें एहां, एक दिन, दो दिन होता है, फिर भी बार-बार ऐसे होता है, तो उसके लिए क्या कनचे, एक दिन ठुप रहो खाता है, खाना खाते समय, बात में, आज माता जी बीजी थी, किसमें नमक की नहीं डाला, आज चाय में चीनी ही नहीं तो पूछेंगे आज खाना नहीं काया, सबजी नहीं काये, ठीक नहीं मुझे ठीक नहीं लगा, अपने आप गल आपके इच्छा के अनुसार पूछ के बनाईगी, आज क्या खाना बनाना जाए, कल पूछेंगे क्यों हम 2-3 दिन बनाएज हो, खाते नहीं हैं, आपको पूच के करेंगी, आपने कलने खा ये खाना बनाओ ये बनाओ पूचेंगी, तो आपने शिक्षा देना मुकसेन आचरन से, तब जाके गरस्त में शांती हो सकती है।